Hello dear students, welcome to ATP Star. Myself Doctor Rajiv Mishra and guys, यदि आप neet की प्रिपरेशन कर रहे हो, चाहे neet 2022 के लिए प्रिपेयर कर रहे हो या फिर neet 2023 के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, बच्चों कहीं ना कहीं आपकी प्रिपरेशन को अप टू द मार्क रखने के लिए आपको ज़रूरत पड़ती है किसकी? क्वेश्चन प्रैक्टिस की। तो आज मैं आपको बताने वाला हूं एक ऐसे ही सोर्स की जो ATP star की तरफ से आप लोगों के लिए है, जहां से आप अनलिमिटेड क्वेश्चन प्रैक्टिस कर सकते हैं चैप्टर वाइज, और लाइक अ टेस्ट आप टाइम बाउंड मैनर में उन क्वेश्चंस को कर सकते हैं और आप किस लेवल पे हैं वो एनालाइज कर सकते हैं। तो बच्चों वीडियो आपके लिए बहुत ही खास होने वाला है, ज़रूर से लाइक कर दें और आपको ये फीचर, ये सोर्स जो है यदि पसंद आता है तो ज़रूर से कमेंट में हमें बताएं। तो बच्चों करना क्या होगा, करना होगा कि ATP star की ऐप आप डाउनलोड कर लो या फिर वेबसाइट पे जाके W W W dot A T P star dot com आप टाइप करो और ATP star की वेबसाइट खुल जाएगी। वेबसाइट के ऊपर क्या करना है आपको, आपको इस वेबसाइट पे साइन अप करना है। यदि आप फर्स्ट टाइम यूजर हो, यदि आप ऑलरेडी यूज कर रहे थे तो साइन इन कर लोगे। फिर उसके बाद में बच्चों जब आप आगे जाओगे तो आपको यहाँ पर मिलेंगे ऑप्शंस। देख रहे हो यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शंस हैं। और अब आप करना चाहते हो प्रैक्टिस, neet के लिए अनलिमिटेड प्रैक्टिस करना चाहते हो बच्चों, यहाँ पर ईयर जो है, जब भी आप साइन अप कर रहे हो तो टारगेट ईयर जो है वो सही से सेलेक्ट कर लेना, 2022 या 2023 टारगेट ईयर आप सेलेक्ट कर लेना, neet एग्जाम सेलेक्ट कर लेना। तो इस तरीके से आप फिर यहाँ पर पहुंचोगे और यहाँ पर पहुंचने के बाद में आप प्रैक्टिस वाले ऑप्शन में चले जाना। देख रहे हो प्रैक्टिस वाला ऑप्शन। अब प्रैक्टिस में exam, choose exam you are preparing for, NEET के लिए प्रिपेयर कर रहे हो आप, आपने चूज कर लिया, नेक्स्ट पे चले गए। अब कौन से सब्जेक्ट की आप क्वेश्चन प्रैक्टिस करना चाहते हो, फिजिक्स की, केमिस्ट्री की या बायोलॉजी की, कौन से सब्जेक्ट की क्वेश्चन प्रैक्टिस करना चाहते हो? बहुत इंपॉर्टेंट है टाइम बाउंड मैनर में क्वेश्चन प्रैक्टिस करना। नॉर्मली क्या होता है, नॉर्मली स्टूडेंट्स जो है वो क्या करते हैं, जब क्वेश्चन प्रैक्टिस करते हैं तो अपनी बुक या मॉड्यूल लिया, उसमें एक क्वेश्चन पढ़ा, उसका आंसर देखते हैं, फिर दूसरा क्वेश्चन पढ़ते हैं, फिर आंसर देखते हैं। बच्चों ये बिल्कुल ही गलत तरीका है। आपको कैसे करना चाहिए, आपको क्वेश्चन जो है वो एक स्ट्रेच में करते जाने चाहिए। जो भी टाइम है आपके पास उसके अकॉर्डिंग सिंगल, सपोज टेन क्वेश्चन कर रहे हो या ट्वेंटी कर रहे हो तो टाइम लिया, क्वेश्चन लिया और उसके अकॉर्डिंग आप उसको करते गए, सिंगल स्ट्रेच में होना चाहिए, ठीक है। तो बिल्कुल वैसे ही आप क्वेश्चन प्रैक्टिस कर पाओगे इस फीचर के थ्रू, इस सोर्स के थ्रू। जैसे लेट सपोज कि आपको बायोलॉजी में क्वेश्चन प्रैक्टिस करना है तो आप बायोलॉजी में चले गए, नेक्स्ट किया। अब क्या क्वेश्चन प्रैक्टिस, कौन से चैप्टर का आप क्वेश्चन प्रैक्टिस करना चाहते हो वो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हो। जैसे सपोज लिविंग वर्ल्ड का आप क्वेश्चन प्रैक्टिस करना चाहते हो तो सिलेक्ट कर दिया, नेक्स्ट पे चले गए। अब कितने क्वेश्चन कर रहे हैं, कितने मिनट का टाइम लेना है, सपोज थर्टी मिनट का टाइम ड्यूरेशन लिया और थर्टी मिनट में आपने ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन जो है वो करने हैं, ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन सेलेक्ट कर लिया और सबमिट कर दिया।
क्या होगा, आपके लिए टेस्ट प्रिपेयर हो रहा है, आपके लिए टेस्ट प्रिपेयर हो रहा है। अब देखो यहाँ पर क्या हो गया, क्वेश्चंस आने लग गए। आपको क्या करना है, इन क्वेश्चंस के आंसर जो हैं वो टिक करते जाने हैं आपको, फिर बाद में ये टोटल रिजल्ट जो है वो बता देगा, आप पीडीएफ भी उसका डाउनलोड कर पाओगे। ठीक है, तो इस तरीके से ये एक बहुत ही अच्छा सोर्स है बच्चों, जहां से आप neet के लिए क्वेश्चन प्रैक्टिस कर सकते हो। Complete physics, chemistry, zoology, botany, जो भी चैप्टर्स आप चाहो उनके प्रैक्टिस कर सकते हो। ठीक है, और टाइम बाउंड मैनर में प्रैक्टिस होंगे, आपको आपका लेवल जो है वो भी पता पड़ता रहेगा। तो I hope कि आपको ATP star का ये जो सोर्स है, ये गिव अवे जो है वो आपको बहुत ही अच्छा लगा होगा बच्चों। कमेंट में हमें ज़रूर से बताना। All the best, bye bye.